समाजवादी पार्टी से बहुत अनुशासन की अपेक्षा भी नहीं की जा सकती है। नियमों को तोड़ना, अराजकता मचाना, हल्ला बोल कर देना, यही समाजवादी पार्टी के संस्कार है। समाजवादी पार्टी ने जिस तरह के नियमों को हमेशा तोड़ा है, जिस तरह से हमेशा मर्यादाओं का उल्लंघन किया है, उसी तरह का एक जीता जागता चरित्र दिखाई पड़ा है। ऐसे में जब आचार संहिता लगी हुई है, चुनाव आयोग के निर्देशन है, उसके बावजूद इस तरह का गैर जिम्मेदारानापन का परिचय उनके लिए जान महत्वपूर्ण नहीं है, उनके लिए पार्टी महत्वपूर्ण है, कैसे शक्ति का प्रदर्शन किया जा सके। और ये प्रदर्शन समाजवादी पार्टी को महंगा पड़ेगा। समाजवादी पार्टी का ये चरित्र उत्तर प्रदेश की जनता भी देख रही है और निर्वाचन आयोग को भी देखना चाहिए। निर्वाचन आयोग को इसको संज्ञान में लेकर के इनके ऊपर कठोरता से कार्रवाई करनी चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि निर्वाचन आयोग इसका स्वतः संज्ञान लेकर के इस पर कार्रवाई करे। भारतीय जनता पार्टी अपेक्षा करती है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का पालन किया जाना चाहिए और इन सबसे ज़्यादा जरूरी है ये कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन लोगों की जान के लिए जरूरी है। वो कार्यकर्ता भाजपा के हों या समाजवादी पार्टी के हों, हम सबके जान की फिक्र कर रहे हैं और ऐसे में अगर आप कोविड प्रोटोकॉल्स का इस तरह से उल्लंघन कर रहे हैं तो ये लोगों की जान को जोखिम में डालने का काम कर रहे हैं।
नमस्कार, हमारे साथ मौजूद हैं BJP के प्रवक्ता राकेश त्रिपाठी जी। उनसे पूछते हैं कि जो आज वर्चुअल Rally और प्रेस वार्ता के नाम पे जो ये आचार संहिता का उल्लंघन हो रहा है, इस पर आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, समाजवादी पार्टी से बहुत अनुशासन की अपेक्षा भी नहीं की जा सकती है। नियमों को तोड़ना, अराजकता मचाना, हल्ला बोल कर देना, यही समाजवादी पार्टी के संस्कार हैं। समाजवादी पार्टी ने जिस तरह के नियमों को हमेशा तोड़ा है, जिस तरह से हमेशा मर्यादाओं का उल्लंघन किया है, उसी तरह का एक जीता जागता चरित्र दिखाई पड़ा है। पूरे कोरोना के मामले को लेकर के जिस तरह की संवाद उन्होंने संवेदनहीनता दिखाई है, कोरोना की वैक्सीन को भाजपाई वैक्सीन बता रहे थे, पूरे कोरोना काल में अफवाह फैलाने का काम कर रहे थे, उनके नेता बता रहे थे कि वैक्सीन लगाने से नपुंसकता आ जाती है। और आज जब कोरोना की थर्ड वेव इस समय बहुत तेज गति से चल रही है, ओमिक्रॉन के लक्षण दिखाई पड़ रहे हैं, सबसे अपेक्षा की जा रही है कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन करें, तब ऐसे में जब आचार संहिता लगी हुई है, चुनाव आयोग के निर्देशन है, उसके बावजूद इस तरह का गैर जिम्मेदारानापन का परिचय उनके लिए जान महत्वपूर्ण नहीं है, उनके लिए पार्टी महत्वपूर्ण है, कैसे शक्ति का प्रदर्शन किया जा सके। और ये प्रदर्शन समाजवादी पार्टी को महंगा पड़ेगा। समाजवादी पार्टी का ये चरित्र उत्तर प्रदेश की जनता भी देख रही है और निर्वाचन आयोग को भी देखना चाहिए। निर्वाचन आयोग को इसको संज्ञान में लेकर के इनके ऊपर कठोरता से कार्रवाई करनी चाहिए।
भारतीय जनता पार्टी जब ऐसे देखती है कि एक विपक्षी और मुख्य विपक्षी पार्टी अगर ऐसे आचार संहिता का उल्लंघन कर रही है, तो आप क्या चुनाव आयोग को एक विज्ञप्ति देंगे?
देखिए, चुनाव आयोग अपने आप में सक्षम है। मैं उम्मीद करता हूं कि उन्होंने वर्चुअल Rally के नाम पर जिस तरह का एक भौंडा प्रदर्शन करने का काम किया है, वहां पर संख्या जुटा करके और एक शक्ति प्रदर्शन करने का काम किया है, ये तरीका ठीक नहीं है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की इस तरह से धज्जियां उड़ाएं तो निर्वाचन, मैं उम्मीद करता हूं ये lucknow में ही हुआ कार्यक्रम है, कहीं कोई सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में हुआ कार्यक्रम नहीं है जिस पर निर्वाचन आयोग की निगाह न पड़े। हम उम्मीद करते हैं कि निर्वाचन आयोग इसका स्वतः संज्ञान लेकर के इस पर कार्रवाई करे। भारतीय जनता पार्टी अपेक्षा करती है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का पालन किया जाना चाहिए और इन सबसे ज़्यादा जरूरी है ये कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन लोगों की जान के लिए जरूरी है। वो कार्यकर्ता भाजपा के हों या समाजवादी पार्टी के हों, हम सबके जान की फिक्र कर रहे हैं और ऐसे में अगर आप कोविड प्रोटोकॉल्स का इस तरह से उल्लंघन कर रहे हैं तो ये लोगों की जान को जोखिम में डालने का काम कर रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी से जो नेता आज छोड़ के वो सपा शामिल हो रहे हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य हो चाहे कोई भी हो, अब वो कह रहे हैं कि अब हम BJP के परखच्चे उड़ा रहे हैं।
देखिए, bhartiya janta party ने मान दिया, सम्मान दिया, टिकट दिया, उनको मंत्री बनाया, लेकिन उनकी स्वार्थपरकता इतनी रही कि उनके लिए परिवार महत्वपूर्ण था, क्योंकि bhartiya janta party परिवार की पार्टी नहीं है। हमारी तो पूरी पार्टी ही एक परिवार की तरह से काम करती है। जब वो पार्टी में आए थे तो बहुत सारे कार्यकर्ताओं की इच्छाओं को दरकिनार करते हुए उनको टिकट देकर के पार्टी ने चुनाव लड़ाया, उनको पार्टी ने पूरा मान सम्मान दिया, संगठन के में भी उनको स्थान दिया, उनके बेटी को सांसद बनाया, उनके बेटे को भी टिकट देकर चुनाव लड़ाया, उनका बेटा चुनाव नहीं जीत पाया। अब आज उनको इस संकेत थे कि उनकी अपनी विधानसभा की सीट पर ही बहुत नाराजगी है, उनके बेटे के लिए सीट पर बहुत नाराजगी है, तमाम सारी आत्म महत्वाकांक्षाएं लेकर के वो bhartiya janta party के साथ एक बार्गेनिंग करना चाहते थे, लेकिन bhartiya janta party इस तरह के तत्वों को स्वीकार नहीं करती है और उनको जब ये संकेत मिल गया कि भाजपा में उनका भविष्य सुरक्षित नहीं है तो उन्होंने बाहर के लिए रास्ता देखा है। मैं मानता हूं कि ऐसे अवसरवादी लोगों को उत्तर प्रदेश की जनता देख रही है, पहचान रही है और ऐसे लोगों को खारिज करेगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश में bhartiya janta party को छोड़ करके जो जो लोग आ, किसी अन्य दल में अपनी बेहतरी के लिए सुरक्षित स्थान की तलाश में गए हैं, उनका हश्र क्या हुआ है, परिणाम क्या हुआ है, एक बार जाकर के अशोक कुमार दोहरे से पूछना चाहिए। इटावा से सांसद थे, समाजवादी पार्टी में, Congress पार्टी में गए, क्या दशा हुई। सावित्रीबाई फुले से जाकर के पूछना चाहिए, बहराइच से सांसद थी, चार लाख बत्तीस हजार वोट पाई थी, लेकिन जब Congress से चुनाव लड़ी 2019 में तो चौंतीस हजार वोट पाकर के जमानत जब्त करा बैठी। एक सिलसिलेवार तरीके से नाम गिनेंगे तो बहुत सारे नाम अंशुल वर्मा का दिखाई पड़ेगा। हरदोई से समाजवादी पार्टी में टिकट की चाह में गए, टिकट भी नहीं मिला। रामचरित्र निषाद जौनपुर से सांसद थे, समाजवादी पार्टी में गए, क्या हालत हुई उनकी, बुरी तरह से पराजित हुए। एक सिलसिलेवार तरीके से कई नाम ढूंढ सकते हैं कि जो जो भाजपा छोड़ करके गया उसकी लुटिया डूबनी तय हुई, जनता ने उसको खारिज करने का काम किया है। जब इतना मान सम्मान भाजपा का आप नहीं स्वीकार कर सके तो आज समाजवादी पार्टी में जा रहे हैं। वो समाजवादी पार्टी जिस समाजवादी पार्टी में Akhilesh Yadav ने अपने पिता का सम्मान नहीं किया, अपने चाचा का सम्मान नहीं किया, जिसने पार्टी बनाई खड़ी की उनको ही मंच से धक्का दिया, उनकी पार्टी के अध्यक्ष पद से उनको हटा दिया। जो अपने बाप का ना हुआ, अपने चाचा का ना हुआ, आज वो आपके लिए क्या होगा। कहीं का ईटा कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। आज Akhilesh Yadav जी ऐसा कुनबा जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, वो आपका उपयोग करने के लिए आपको अपने पास ला रहे हैं, लेकिन जब चुनाव में आप पराजित होंगे तो Akhilesh Yadav दूध में से मक्खी की तरह निकाल करके आपको बाहर कर देंगे। ठीक वैसे ही जैसे सपा ने Congress के साथ गठबंधन किया था, दो युवा का साथ पसंद किया था, लेकिन कैसे Rahul Gandhi का हाथ छोड़ा करके अपने आप को अलग कर लिया। फिर बुआ बबुआ का गठजोड़ बनाया था, लेकिन बुआ को भी धोखा दे गए। जिसका इतिहास इस तरह का हो, उनके साथ जाकर के वो क्या सम्मान पाएंगे।
स्वामी प्रसाद मौर्य हो या दारा सिंह हो और या अन्य कोई भी जो एमएलए आज छोड़ के सपा में शामिल हो रहा है, ये क्या बात हुई कि पाँच साल आपने एक पद हासिल किया और उसके बाद पिछड़े और वंचितों का नाम लेके इस्तीफा देकर दूसरी पार्टी में शामिल हो।
देखिए, एक सप्ताह पहले अभी जनविश्वास यात्रा में घोसी के मंच पर दारा सिंह चौहान मैं मौजूद था और उस मंच पर वो कसीदे पढ़ रहे थे कि narendra modi जी जैसा व्यक्तित्व जिसने गरीबों के लिए, वंचितों के लिए, दलितों के लिए, शोषितों के लिए इतना काम किया है, अचानक ये ज्ञान कैसे प्राप्त हो गया? आप तीन दिन पहले तक भारतीय जनता पार्टी की नीतियों की सराहना करते हैं, कार्यक्रमों के लगातार गुणगान करते हैं और अचानक आपको ज्ञान प्राप्त हो जाता है कि दलितों का, पिछड़ों का, वंचितों का, गरीबों का ख्याल नहीं रखा जा रहा है। अरे इस देश में पहली बार 45 लाख लोगों को उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री आवास मिले हैं, पक्की छत मिली है। पहली बार आज उनके घरों में बिजली के कनेक्शन पहुंचे हैं। आज पहली बार उनको शौचालय मिला है कि महिलाओं को घर से बाहर निकल करके जब खुले में शौच में जाना पड़ता था तो दारा सिंह जी जानते हैं कि कितनी पीड़ा होती थी। इस देश में पहली बार कोई प्रधानमंत्री ऐसा हुआ जिसने उनके बारे में सोचने का काम किया। आज किस ओबीसी की बात कर रहे हैं? देश में मेडिकल शिक्षा में पहली बार सत्ताईस फीसदी ओबीसी को रिजर्वेशन narendra modi जी की सरकार में हुआ है। ओबीसी पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा narendra modi जी की सरकार में हुआ है। narendra modi जी जो स्वयं पिछड़ी जाति से आते हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं, और ऐसे में वो ये कहते हैं कि पिछड़ों की उपेक्षा हुई है। वो सब जानते हैं कि आप आज क्या अपेक्षा भाजपा से कर रहे थे और आप किस उपेक्षा से दुखी थे, लेकिन आप अपेक्षा लेकर के जहां गए हैं वहां कितनी उपेक्षा होगी, उसने पिछड़ों का कितना हक मारा है, ये उत्तर प्रदेश जानता है कि कैसे सैफई कुनबे के सामने आप सब दरकिनार कर दिए जाओगे। आप गए तो हो बहुत चाह में, लेकिन आपकी राह कुछ दिनों बाद जुदा होगी, आप पछताते हुए घूमोगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जिसने भी छोड़ी है उसको बाद में केवल पछतावे के अलावा और कुछ मिला नहीं।
चाहे Akhilesh Yadav हो, चाहे Congress हो या चाहे कोई भी विपक्षी पार्टी हो, वो इन नेताओं को जो BJP के छोड़ के आए हैं इनको एक जश्न के रूप में मना रहे हैं कि हमारी बड़ी कामयाबी हुई।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में पिछले महीने में अगर देखा जाए तो पिछले महीने में एक दर्जन विधायकों ने ज्वाइन किया है। हरिओम यादव सिरसागंज से, फिरोजाबाद से समाजवादी पार्टी के तीन बार के विधायक और मुलायम सिंह यादव जी के बड़े भाई के समधी हैं, परिवार के हैं, वो पार्टी छोड़ करके भाजपा में आ रहे हैं। नरेश सैनी Congress पार्टी के विधायक, परसों ही वो छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आए हैं। मैं सिलसिलेवार तरीके से गिनाऊंगा तो दर्जन भर विधायक हैं जो सपा, बसपा, Congress छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं। देखिए, चुनाव के दौर में दल बदल करना स्वाभाविक होता है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि उनकी टिकट वहां से कट रही है, इसलिए वो अपना दल छोड़ करके दूसरे दल में जाना चाहते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी साफ सुथरी छवि के लोगों को, जिनका क्षेत्र में जनाधार है, जिनकी जनता के बीच में अच्छी छवि है, उनको हमने ज्वाइनिंग कमेटी के माध्यम से स्क्रूटनी करके पार्टी में शामिल कराने का काम किया है। तो जश्न मनाने वालों के लिए 10 मार्च का दिन बहुत कठिन होगा, क्योंकि 10 मार्च को ये दहाई का आंकड़ा पार नहीं करेंगे। ये सारे राजनीतिक दल, सपा, बसपा, Congress, आरएलडी, एआईएमआईएम, राजभर, ये सब मिल जाएंगे तो ये सारी पार्टियां मिलकर के भी दहाई का आंकड़ा पार नहीं कर सकते हैं, क्योंकि 2017 में भी ऐसा ही हुआ था। और अपने पुराने आंकड़े को पार कर लें, यही उनके लिए बड़ी उपलब्धि होगी। वो पिछली बार से भी बुरा प्रदर्शन करने वाले हैं और भारतीय जनता पार्टी विकास के मुद्दे पर मोदी और योगी के चेहरे पर हम 325 के आंकड़े को पार करके एक नया रिकॉर्ड खड़ा करने जा रहे हैं।
आज मकर संक्रांति का त्यौहार है और माननीय मुख्यमंत्री जी एक गरीब और पिछड़े और शोषित वंचित समाज से आए हुए एक अपने कार्यकर्ता के वहाँ खाना खाते हैं, तो ये कितनी बड़ी बात है।
देखिए, गोरक्षनाथ पीठ का ये पूरा इतिहास है। महंत दिग्विजयनाथ जी हों, महंत अवैद्यनाथ जी हों, अब yogi adityanath जी हों, सारे व्रत त्यौहार जो है वो सबके साथ मिलकर के मनाते रहे हैं। हर त्यौहार पर, व्रत त्यौहार पर वनटांगिया समाज के बीच में, मुसहर समाज के बीच में yogi adityanath जी अपने व्रत त्यौहार मनाते रहे हैं। और मकर संक्रांति का त्यौहार तो सबसे मिल जाने का होता है, खिचड़ी का होता है, जहाँ सबके साथ मेलजोल का होता है, सामाजिक समरसता का होता है। और bhartiya janta party इसको सामाजिक समरसता के रूप में हमेशा मनाती है। yogi adityanath जी दलित पिछड़ों के केवल घर नहीं जा रहे हैं, बल्कि उनको घर दिला रहे हैं। आज उनको घर दिलाने का काम किया है, शौचालय दिलाने का काम किया है, बिजली कनेक्शन दिलाने का काम किया है, आयुष्मान कार्ड के तहत स्वास्थ्य का बीमा कराने का काम किया है, बेटी पैदा हो तो उसको पढ़ाने का काम किया है, बेटी बड़ी हो जाए तो उसकी विवाह कराने का काम किया है। आज गरीबों के लिए रहनुमा के तौर पर प्रधानमंत्री narendra modi जी हो या उत्तर प्रदेश में yogi adityanath जी हो, उन्होंने काम किया है। और हमें पूरा भरोसा है कि आज उत्तर प्रदेश में जो 15 करोड़ लाभार्थी हैं अलग-अलग योजनाओं के, आज गरीब वर्ग को इस कोरोना कालखंड में अगर सपा बसपा की सरकार होती और Congress की सरकार होती तो जीविका भी जाती और भूखे मरने की नौबत आ जाती। लेकिन हमने न केवल मुफ्त वैक्सीन देने का काम किया है, बल्कि महीने में 2 बार 35 किलो अनाज, साथ में 1 किलो चना हो, 1 किलो दाल हो, 1 किलो तेल हो और नमक हो, ये गरीबों की चिंता करने के बारे में किसने सोचा है? ये पीड़ा narendra modi जी के मन में है, yogi adityanath जी के मन में है और इसलिए गरीब वर्ग उत्तर प्रदेश में bhartiya janta party के साथ है और कोई दुनिया की ताकत bhartiya janta party को चुनाव नहीं हरा सकती।